हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मिथुन राशि या मिथुन लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, अचानक बहुत कुछ बदल जाएगा 18 साल बाद। केतु महाराज के बारे में हम इसमें समझने वाले हैं। संभव इससे पहले आपने वीडियो देखी होगी केतु नक्षत्र परिवर्तन की, तो इसमें हम कुछ विशेष बातें करने वाले हैं। वीडियो जब आप पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि प्रिय दर्शकों अब केतु अपना नक्षत्र परिवर्तन कर चुके हैं। 3 मार्च को ही ये नक्षत्र परिवर्तन कर चुके हैं। ये हस्त नक्षत्र में इस समय अब गोचर कर रहे हैं और हस्त नक्षत्र जो है तो इसके बारे में हम थोड़ा समझते हैं, फिर हम जानेंगे कि लाभ आपको क्या मिलने वाला है और साथ में सावधानी क्या रखनी है, उपाय क्या करने हैं, सब कुछ हम विस्तार से समझेंगे। तो वीडियो को पूरी जानकारी के लिए पूरा वीडियो देखिएगा। आइए सबसे पहले ये नक्षत्र के बारे में जानते हैं। तो ये नक्षत्र प्रिय दर्शकों कन्या राशि के अंतर्गत आता है और इसके अधिपति ग्रह चंद्रमा माने जाते हैं और बुध का भी प्रभाव होता है, क्योंकि ये कन्या राशि के जो अधिपति हैं वो बुध माने जाते हैं। अब केतु भी नक्षत्र में गोचर करेंगे हस्त नक्षत्र में, तो ये चंद्रमा का नक्षत्र है परंतु केतु गोचर कर रहे हैं तो केतु का भी प्रभाव यहाँ पर मिलेगा। साथ में प्रिय दर्शकों इसके देवता सूर्य माने जाते हैं और ये जो हस्त नक्षत्र है इसकी आकृति हाथ का जो ये पंजा होता है वो माना जाता है। साथ में इसके गण जो हैं देवगण माने जा, माना जाता है। देवगण के आधिपत्य में ये नक्षत्र होता है और ये योनि है तो महिष योनि मानी जाती है। और ये नक्षत्र बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी का है। इससे प्रभावित होने की वजह से लोगों के अंदर क्रिएटिविटी आती है और कर्मठ होते हैं लोग, कर्म करने वाले, मेहनत करने वाले लोग होते हैं, सही बोलने वाले, मान सम्मान को प्राप्त करने वाले लोग होते हैं। और इस नक्षत्र के प्रभाव से लोगों की बुद्धि बहुत तीव्र होती है। और अभी समझ लीजिए कुछ बुरा समय चल रहा है तो उस समय कैसा निर्णय लेना चाहिए और कुछ अच्छा समय चल रहा है तो उस समय कैसे निर्णय लेना चाहिए, ये समझ जो है, मतलब जैसी भी स्थिति परिस्थिति हो उसमें एक सही निर्णय लेना ये नक्षत्र के प्रभाव में आता है। साथ में देखा जाए तो प्रिय दर्शकों, ऐसे लोग जो हस्त नक्षत्र से प्रभावित हैं ये धार्मिक भी होते हैं, भगवान से जुड़े हुए, धर्म के प्रति पूजा पाठ आदि करना इनके स्वभाव में होता है। और जब ये नक्षत्र से हम प्रभावित होते हैं, क्योंकि अब आपकी मिथुन राशि या मिथुन लग्न है परंतु इस समय आप नक्षत्र से, हस्त नक्षत्र से प्रभावित होंगे, तो ये सब चीजें। और ये जो मिथुन राशि है तो ये बुध भी इसके अधिपति हैं, राशि के भी, तो ये और भी अच्छी बात है, इसका और भी प्रभाव आपके ऊपर पड़ने वाला है। तो ये स्थिति है, ये ग्रह के जो प्रभाव हैं ये माने जाते हैं। तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में अब ये केतु महाराज हस्त नक्षत्र में, चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर करते हुए 3 मार्च से लेके 10 नवंबर, लगभग 8 महीने का ये जो समय है, इस समय ये क्या रिजल्ट देंगे आइए समझते हैं। तो यदि आप प्रिय दर्शकों चाहते थे कि मैं बहुत समय से आ, सोच रहा हूं कि प्रॉपर्टी ले लूं या घर, गाड़ी, बंगले, ये सब चीज़ें मैं ले लूं, तो ये समय है कि आप खुद की प्रॉपर्टी ले सकते हैं या घर ले सकते हैं, गाड़ी ले सकते हैं, बंगला, जो भी आपके पास आपकी इच्छाएं थी वो पूरी होंगी। क्योंकि केतु कौन है? अचानक सब कुछ कराने वाले। अब कुछ लोग जैसे प्रॉपर्टी अपना बेचना चाहते थे वो भी बेच सकेंगे। पर ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, मैं लास्ट में बताने की जगह अभी बता देता हूँ कि जितने रिजल्ट आप सुनने वाले हैं मुझसे, तो आपको जल्दबाजी नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये जो 8 महीने के लिए यहाँ पर आए हैं केतु महाराज हस्त नक्षत्र में, तो 8 महीने में अचानक कभी भी कुछ दे सकते हैं। अभी आए जैसे वैसे देने लगे, बीच में देने लगे या जाते जाते दे जाए, तो ये सब चीज़ें आपको प्राप्त होंगी, पर कब हो जाएंगी कुछ पता नहीं। 8 महीनों में कभी भी प्राप्त हो सकती हैं। और क्या प्राप्त होगा? और आपके करियर में बहुत अच्छी स्थिति बनेगी, करियर में कुछ पॉजिटिव बदलाव आएंगे, करियर में प्रमोशन हो, सैलरी बढ़ाना हो या जॉब परिवर्तन करना हो, ये सब स्थितियां कुछ न कुछ जरूर पॉजिटिव बनने वाली हैं, जो आपके हित में हों, ऐसी स्थिति बनने वाली है। साथ में प्रिय दर्शकों देखा जाए तो आपके जीवन में यदि आप परेशान थे बहुत ज़्यादा व्यय को लेकर, मतलब धन आता है, पैसा आता तो है परंतु खर्च बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो इसमें भी कहीं ना कहीं आपको बेहतर स्थिति देखने को मिलने वाली है। तो ये सब रिजल्ट आपको केतु महाराज देने वाले हैं। परंतु प्रिय दर्शकों, अब हम सावधानी समझ लेते हैं। सावधानी क्या रखनी है? सावधानी ये रखनी है कि आप अपने जॉब में जो भी कुछ कह रहे हैं, सामने वाले को हो, बॉस को हो या किसी को हो, तो वो चीज़ें क्लियर तरीके से कहिए, कंफ्यूजन में ना रहें, क्योंकि केतु महाराज कंफ्यूजन बहुत कर देते हैं। तो कंफ्यूजन में ना रहें और ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा सोचे नहीं, क्योंकि ये चंद्रमा के आधिपत्य में आता है और केतु और चंद्रमा इनकी कोई बहुत अच्छी स्थिति बनती नहीं है, शत्रु आपस में होते हैं। चंद्रमा तो किसी को शत्रु नहीं मानता, परंतु केतु मानता है, तो इसलिए ओवर थिंकिंग भी समय केतु महाराज आपको दे सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि वैसे भी ये जो मिथुन राशि है तो इसका स्वभाव ही है निर्णय लेने की जो क्षमता है वो कई बार बहुत अच्छी होती है, कई बार कमज़ोर भी हो जाती है, जो कि बुध बुध से प्रभावित राशि है।
और तो और जो ये राशि है जिसमें केतु गोचर कर रही है, ये भी बुध से प्रभावित है, मतलब मिथुन और कन्या दोनों। तो बुद्धिमान तो होते हैं ऐसे लोग, परंतु कई बार ज़्यादा सोचने की वजह से कंफ्यूजन में आते हैं, तो कंफ्यूजन में नहीं रहना, पहली बात। और इसके अलावा प्रिय दर्शकों देखा जाए तो आप गाड़ी वाहन जब चला रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, उस समय थोड़ी सावधानी बरतिएगा। और यहाँ पर एक और भी बेनिफिट मिलने वाला है, मैं रह गया था बता दूं कि विदेश यात्रा जो करने वाले थे लोग, उनको भी इस समय मौका मिलेगा। और हाँ, एक ज़रूर है बात की यात्रा करते समय, जैसे मैं अभी बताया कि विदेश यात्रा या कहीं भी यात्रा कर रहे हों, सावधानी बरतिएगा। आइए प्रिय दर्शकों, अब हम आगे समझ लेते हैं उपाय क्या करने हैं। तो एक ही सबसे बड़ा उपाय है, भगवान गणपति की आराधना करिए और कुत्ते जो होते हैं बाहर घूमते हैं जो, उनको कुछ न कुछ खिलाइए, यह सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा। और अपनी कुल देवी की आराधना भी कर सकते हैं, इससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। या कुल देवी ना पता हो तो माँ जगदम्बा की आराधना कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, आपने समझ लिया। और एक महत्वपूर्ण बात, केतु, चंद्रमा और बुध, ये तीनों ग्रहों की स्थितियों को जरूर चेक कर लीजिएगा कि इनकी कैसी स्थिति है, क्योंकि ये तीनों का प्रभाव आपके ऊपर पड़ने वाला है। तो यदि अच्छी स्थिति में ये है आपकी जन्म कुंडली में, तो ये अच्छे प्रभाव आपको मिलने वाले हैं, परंतु ये कमजोर है, पीड़ित हैं, तो फिर ये प्रभाव आपको नहीं मिलेंगे। इसलिए जरूर चेक कर लीजिएगा, या तो कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। और कमेंट में ओम गंगणपतये नमः लिखिएगा और बोलिएगा भी। ओम गंगणपतये नमः का जितना ज़्यादा जप कर सकते हैं, आपको समय मिले तो माला ले लीजिए, बैठ जाइए और जपिए, ना मिले तो मन ही मन ओम गंगणपतये नमः, ये गणपति बप्पा मोरिया भी लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, जिससे भगवान का स्मरण हो सके। क्योंकि समय नहीं यदि मिलता है तो जब भी समय मिले मन ही मन बोलिए। तो ये आपको उपाय करने हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।